हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं शारजा सी बी एफ एस की टी ट्वेंटी की जो मैच है MGM VS TVS की, जल्दी से जल्दी टीम ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम हम देख लेंगे। तो इसके लिए हमें उस मैच पर क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो आपको क्रिएट टीम पर क्लिक करनी होगी, लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिससे मैं एक एक करके आपको एडिट करके एक एक करके दिखाऊंगा किस किस को आपको लेना है, किसको नहीं लेना और आखिर में किसको कैप्टन और वाइस कैप्टन बताना है वो भी बताऊँगा। तो दोस्तों सबसे पहली टीम की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे बेस्ट ऑप्शन कीपिंग में है आर चोपड़ा। जी हाँ दोस्तों, जिनको मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। बाकी कोई और कीपर इतना बढ़िया नहीं है दोस्तों। एक और ऑप्शन ज़रूर है हमारे पास, लेकिन मैं उनको अगले दो टीमों में से एक टीम में ट्राई कर ज़रूर करूँगा। अगर बैटिंग की बात करें तो मैंने यहाँ पे चार बल्लेबाजों को शामिल कर लिया है, जैसे कि आप देख पा रहे डी मुना मुनावीरा को लिया है, ए अबीद को लिया है, डब्लू अली को लिया है, ए खान को लिया है। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो ए मलिक वन को लिया है और ए सैली ए अली ए माफ़ कीजिएगा एस अली को लिया है। और ये दोनों ऑप्शन हमारे हर टीम में रहने वाले हैं दोस्तों, क्योंकि इसके अलावा कोई ऑप्शन है नहीं ऑलराउंडर्स में। और ये दोनों ने आ, मतलब ए मलिक ने तो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया है और एस अली ने ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया है, तो इन दोनों को हम हर टीम में ज़रूर लेंगे। अगर बात करते हैं गेंदबाजी की तो एम पुष्प कुमार को हमने ले लिया है, एन खान को भी लिया है, डी कुरैशी को लिया है और एच कौशिक को लिया है। तो देख सकते हैं दोस्तों हमारे पास एक कीपर है, चार बल्लेबाज है, चार गेंदबाज है और दो ऑलराउंडर है। तो हमारी टीम काफ़ी अच्छी बन चुकी है दोस्तों। ज़रूर कहूँगा इस टीम को आप अपने हिसाब से यूज़ कीजिएगा, ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं और स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ ज़रूर कर सकते हैं दोस्तों, क्योंकि अच्छी टीम बनी है और सभी ने इनमें से काफ़ी लोगों ने अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया है, तो ज़रूर आप इन सब पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। तो इसीलिए कह रहा हूँ कि टीम ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। हालांकि एक बात ज़रूर पॉइंट करूँगा दोस्तों कि यहाँ पे एक टीम के काफ़ी मैचेस हो, मतलब दो तीन मैचेस मेरे ख्याल से हो गए, और दो दूसरी टीम है जो टीवीएस है, इनके मैचेस एक या दो हुए हैं, लेकिन परफॉर्मेंस इनका काफ़ी डाउन है। इसीलिए मेरे पास चार उनके प्लेयर रहने वाले हैं और सात एमजीएम के प्लेयर रहने वाले। तो यहाँ पे कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर बात करें तो देख सकते हैं ए खान को कैप्टन बनाया, काफ़ी बढ़िया फॉर्म में और अच्छे खासे बैटिंग कर रहे हैं। और मैंने आई ए मलिक को वाइस कैप्टन बनाया, ये भी काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर प्रदर्शन कर रहे हैं, बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छा खासा परफॉर्मेंस है इनका और अच्छे खासे फॉर्म में लग रहे हैं दोनों। तो इनके फॉर्म का अगर फ़ायदा उठाना है तो इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना ज़रूरी है, तभी आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। तो इस तरह से पहली टीम हमारी बन चुकी है। फिर से कहूँगा दोस्तों, ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो आपको ज़्यादा फायदा हो सकता है। इस टीम को क्लोज कर लेते हैं और दूसरी टीम को मैं आपको दिखा देता हूँ।
तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, जैसे मैंने पहले ही बताया था पहले टीम में कि एक और ऑप्शन है हमारे पास कीपिंग में, वो है ए रहमान। हाँ, इन्होंने हालांकि चौंतीस ही पॉइंट दी है, लेकिन प्लेयर अच्छे हैं दोस्तों, ज़रूर आप इनको एक टीम में कम से कम ले सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। तो इस टीम में मैंने उनको ले लिया है और आर चोपड़ा तो रहेंगे ही दोस्तों हमारे पास, क्योंकि इन्होंने काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया है अब तक, तो इनको लेना बनता है दोस्तों। ज़रूर आप इन तो दोनों पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। बैटिंग की बात करें तो मेरे पास फिर से चार बल्लेबाज है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। मैंने चेंजेस भी कर लिए यहाँ पे, जे शामजू को इस टीम में शामिल कर लिया, एम हफीज़ को ले लिया है, उसके बाद डब्लू अली को लिया है, ए खान को लिया। तो कुछ चेंजेस यहाँ पे भी मैंने कर लिए। हाँ, मैंने पहले ही बताया था ऑलराउंडर्स में हमारे पास ये दोनों दो ही ऑलराउंडर्स के ऑप्शन है दोस्तों, तो मैं इन दोनों के साथ ही जाने वाला हूँ, ए मलिक और एस अली, बस इन दोनों को इस टीम में रखूँगा। गेंदबाजी में ऑफकोर्स मैंने यहाँ पे दो कीपर ले लिए, चार बल्लेबाज ले ले, ले लिए, तो ऑफकोर्स एक गेंदबाज हमें कम करना पड़ा है। तो एस हुसैन को लिया है मैंने, यहाँ पे भी एक चेंज कर लिया, एन खान को लिया है और डी कुरैशी को लिया। तो कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी अच्छी और ज़बरदस्त बन चुकी है दोस्तों। ज़रूर कहूँगा इस टीम को भी अगर आप ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेटर है, लेकिन स्मॉल लीग के लिए यूज़ नहीं कर सकते ऐसा मैं नहीं कहूँगा। ये टीम ग्रैंड लीग के लिए भी है और स्मॉल लीग के लिए भी, लेकिन फिर से कहूँगा ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, लेकिन स्मॉल लीग के लिए भी ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो इस बार मैंने आर चोपड़ा को कैप्टन बनाया, जैसे कि देख पा रहे हैं अभी तक इन्होंने अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया है, तो ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। सबसे बड़ी बात तो ये है कीपर है दोस्तों, कीपर होने की वजह से हमें डबल पॉइंट देंगे, जैसे बैटिंग में तो ये अच्छे खासे पॉइंट देंगे ही, साथ ही साथ कीपिंग में कैचिंग, रन आउट या स्टंपिंग के एक्स्ट्रा बोनस पॉइंट हमें दे सकते हैं। और आप सबको पता होगा इसके भी आठ आठ पॉइंट रहते हैं और ये आठ पॉइंट भी काफ़ी इम्पोर्टेंट हो जाते हैं जब एकदम कांटे की टक्कर हो। तो अगर बात करते हैं वाइस कैप्टन की, तो डब्लू अली को बनाया मैंने वाइस कैप्टन, ये भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, तो ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। तो दोनों के दोनों हमारे जो कैप्टन और वाइस कैप्टन है काफ़ी अच्छे फॉर्म में, ज़रूर आप इन दोनों के साथ जा सकते हैं एज ए कैप्टन और वाइस कैप्टन। तो काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है। फिर से कहूँगा इस टीम को भी ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम देख लेते हैं दोस्तों किस तरह से बनाई है। तो सबसे पहले हमने फिर से यहाँ पे कीपिंग में आर चोपड़ा को ही लिया है दोस्तों। दो ऑप्शन थे, एक ऑप्शन ने अभी तक सिर्फ चौंतीस पॉइंट दिए, तो उनको एक टीम में ऑफकोर्स मैंने ले लिया है। ज़्यादा टीमों में लेना थोड़ा ज़ाया करना होगा दोस्तों, लेकिन इसके वजह से मेरे पास इस बार पांच बल्लेबाज हो चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, डी मुनवीरा को भी वापस लिया है, अबिद को भी वापस लिया है, डब्लू अली को लिया है, ए खान तो है ही, और एम चौधरी को अब तक एक भी टीम में नहीं ले पाए थे, तो इस टीम में मैंने उनको भी शामिल कर लिया है। तो इस तरह से काफ़ी बढ़िया बढ़िया पांच बल्लेबाज हो चुके हैं, तो ज़रूर आप इस तरह से कर सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। तो काफ़ी बढ़िया हो बल्लेबाजी चूज़ करने के बाद दो ऑलराउंडर वैसे ही है, जैसे कि मैंने पहले ही बताया था कि दो ऑलराउंडर ए मलिक और एस अली दो ही रहने वाले। अगर बात करते हैं गेंदबाजी की तो गेंदबाजी में मैंने ऑफकोर्स एस हुसैन को लिया, एन खान को लिया और डी कुरैशी को लिया। तो इस तरह से ये टीम मेरे ख्याल से सबसे बेस्ट टीम है, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा बल्लेबाजों को मैंने चूज़ किया है। तो इस टीम को ज़रूर कहूँगा मैंने सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करके इसे वेस्ट मत कीजिएगा, क्योंकि मुझे लगता है ये टीम आपको ऑफकोर्स ग्रैंड लीग जिता सकती है या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग। वैसे तो मेरी तीनों टीमें अच्छी है दोस्तों, तीनों टीमें आपको अच्छी खासी अर्निंग तो ज़रूर करा सकती है, लेकिन ये टीम सबसे स्पेशल टीम रहेगी दोस्तों मुझे लगता है। तो ये टीम आपको ज़रूर ग्रैंड लीग जिता सकती है या फिर ग्रैंड लीग में अच्छे खासी अर्निंग करा सकती है। तो इसीलिए कह रहा हूँ कि ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर यूज़ कीजिएगा, लेकिन स्मॉल लीग के लिए यूज़ करके वेस्ट मत कीजिएगा। कि इस टीम के कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो मेरे पास वाइस कैप्टन के लिए डबल ऑप्शन थे, लेकिन मैंने थोड़ा हटके सोचा है यहाँ पे। ऑफकोर्स डब्लू अली को मैंने कैप्टन बनाया। सबसे पहले उनकी बात करते हैं, इनको मैंने माफ़ कीजिएगा दोस्तों, पिछली टीम में इनको वाइस कैप्टन बनाया था, तो इस टीम में मैं उनको कैप्टन बनाने जा रहा हूँ, क्योंकि काफ़ी अच्छे प्लेयर है और इन पर आप ज़रूर दाव लगा सकते हैं, भरोसा कर सकते हैं। तो अगर वाइस कैप्टन की बात करें तो इस बार मेरे पास वाइस कैप्टन के लिए दो ऑप्शन थे, जिसमें से मैंने एक थोड़ा अचंभित करने वाला फैसला ज़रूर लिया है दोस्तों। मेरे पास वाइस कैप्टन के लिए ऑप्शन थे एन खान और डी कुरैशी, और डी कुरैशी ने ज़्यादा अच्छे पॉइंट दिए अब तक। पहली मैच में मेरे ख्याल से कुछ 53 पॉइंट दिए थे, दूसरे में 103, लेकिन थर्ड टीम में, थर्ड मैच में उन्होंने थोड़े कम पॉइंट दिए थे, 12 ही पॉइंट दिए थे मेरे ख्याल से उन्होंने। तो अगर बात करें तो एन खान पिछले ही मैच में फर्स्ट टाइम खेले और उन्होंने चौहत्तर पॉइंट दिए थे। तो इन दोनों में से आपको एक को चूज़ करना है एज अ वाइस कैप्टन। हाँ, डी कुरैशी को भी ज़रूर आप चूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इन्होंने दो मैचेस में काफ़ी अच्छा कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस किया है। लेकिन मैं जा रहा हूँ एन खान के साथ, क्योंकि इन्होंने एक ही मैच में चौहत्तर पॉइंट दिए, तो ये फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। आप चाहे तो डी कुरैशी की भी कर सकते हैं वाइस कैप्टन, और एन खान को भी कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छी टीम बन चुकी है। फिर से कहूँगा दोस्तों, इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करके वेस्ट मत कीजिएगा, क्योंकि ये टीम ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा बेटर रहेगी, आपको जिता सकती है या फिर ग्रैंड लीग में आपको अच्छी खासी अर्निंग करा के दे सकती है। तो I hope आपको मेरी तीनों टीमें और मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, और अगर पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए, और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर लीजिए, ताकि इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.